सर्दियों का स्पेशल फटाफट बनने वाला गाजर मूली का अचार, जो खाने में स्वाद को बढ़ा देता है। ये recipe बनाने में भी आसान है और बनते ही खाने के लिए भी तैयार हो जाती है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आई होप आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज सब्जी वाले के पास मुझे ताज़ी ताज़ी मूली व गाजर दिखी तो मैंने सोचा क्यों ना अचार बना लिया जाए। सर्दियों में गर्मा गर्म पराठे व गाजर मूली का अचार मिल जाए तो खाने में मज़ा ही आ जाता है। सर्दियों के महीने ऐसे होते हैं जिसमें ना हम अपने मनपसंद खाना खूब खा सकते हैं। यही गाजर और मूली अगर हम सब्जी में डाल दें तो बच्चे खाने में मुंह बनाते हैं। अगर हमने इसी का अचार बना लिया तो बच्चे बड़े शौक़ से खा लेते हैं। मुझे तो गाजर और मूली का अचार बहुत पसंद है। यहाँ पर मैंने गाजर और मूली ली है। इससे पहले हम छील लेंगे और उसके बाद छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो मैंने मूली जिस तरह से कट की थी उसी तरह मैं यहाँ पर गाजर भी कट कर रही हूँ और इसको लंबे फिंगर कट कर रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से मैं सारी मूली और गाजर को कट कर लूँगी। ये अचार की recipe बनाने में भी आसान है और बनते ही खाने के लिए तैयार भी हो जाती है। तो सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, झटपट बनाइए और तुरंत खाइए। आप गाजर और मूली को इसी तरह कट करके तेल गरम करके मसालों के साथ एक या दो मिनट तक पका कर भी बना सकते हैं या फिर इसको हल्का सा बॉईल करके बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर गाजर और मूली कट कर ली है। अब मैं इसको धो लूँगी। मैंने रनिंग वाटर में इसको थोड़ी देर अच्छे से धो लिया है ताकि इसमें जो धूल और मिट्टी लगी होगी वो निकल जाएगी। साथ ही मैंने गैस में पानी रखा है गर्म करने के लिए। पानी भी मेरा बॉईल हो चुका है और मैं इसको पानी में एक या दो मिनट तक बॉईल कर लूँगी। लगभग दो मिनट तक मैंने इसको पका लिया है। अब गैस बंद कर दी। मैं एक छलनी यहाँ पर ले रही हूँ। छलनी में इसको निकालूंगी, इसका पानी सारा निखर जाएगा तो ये धूप में जल्दी सूख जाएगा। अगर आप इसको धूप में सुखा रहे हो तो एक घंटा आप सुखाइए, अगर पंखे के नीचे आप सुखा रहे हो तो डेढ़ से दो घंटे तक आप इसको सुखाइए। सिर्फ इसका ऊपरी सतह में जो पानी लगा है ना वो सूखना चाहिए। वैसे तो सब्जी में पानी होता ही है। अब आप देखिए धूप भी आज बहुत हल्की आई है। इसके सूखने तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। गैस में मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच मेथी, दो चम्मच राई, छोटी वाली राई है, और दो चम्मच धनिया, दो चम्मच सौंफ। आप चाहे तो दो चम्मच जीरा भी इसमें मिक्स कर सकते हैं। अब हम इसको भून लेंगे एक या दो मिनट तक। सिर्फ इसका हमें मॉइस्चर हटाना है, ज़्यादा नहीं भूनना है।
और इसको ग्राइंडिंग जार में डालकर हल्का सा दरदरा हम इसको पीस लेंगे। मसाले के ऊपर से मैं मिला रही हूँ दो चुटकी हींग, एक चम्मच हल्दी, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, दो चम्मच नमक। इसको मिला के इसके ऊपर से मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच काली मिर्च। इसको अच्छे से मिला लूँगी। और यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में लगभग एक बाउल के बराबर सरसों का तेल लिया है। इसको मैं धुआंधार गरम कर लूँगी और ठंडा होने के बाद मैं इसके ऊपर से मिला रही हूँ जो गाजर और मूली हमने सुखाने के लिए रखी थी और अदरक के मैंने छोटे छोटे स्लाइस के रूप में कट किया है और मैं डाल रही हूँ कट करके ऊपर से हरी मिर्च। और जो हमने मसाला तैयार किया है इसके ऊपर से मैं पाँच या छः चम्मच इसको मिला लूँगी। अब सारे मसालों को अच्छे से मिलाने के बाद ऊपर से मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच सिरका। सिरका डालने से जो हमारा अचार है उसकी लाइफ थोड़ा बढ़ जाती है। वैसे कई लोगों को शिकायत होती है कि हमारे हाथ से अचार ख़राब हो जाता है। अगर कभी आपको ऐसा लगे तो अचार बनाकर आप इसको फ्रिज में रख दीजिए, एक महीने तक आपका बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अचार बनाते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आपका जार और जिस चम्मच से आप अचार बना रहे हो वो बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए, पानी से इसको बचा कर रखना है और आपका अचार बहुत समय तक चलेगा, महीनों महीनों चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो आप बताइएगा कि अचार की recipe आपको कैसी लगी।